Hello everyone, welcome to Magnet Brains. मैं अभिषेक कुमार। Magnet Brains अकेला एक ऐसा प्लेटफॉर्म जो आपको दे रहा है 100% फ्री एजुकेशन। सारी NCERT बुक्स और NCERT exemplar बुक्स के आपको कंप्लीट सॉल्यूशंस और उसी के साथ में बेस्ट पब्लिशर्स की बुक कंप्लीट थ्योरी के साथ में आपको यहाँ पे सॉल्व करवाई जा रही हैं। इसी के साथ में यहाँ पे ये अकेला एक ऐसा प्लेटफॉर्म जो आपको एनटीएससी एग्जाम और ओलंपियाड एग्जाम्स की भी तैयारी कराता है। सारा कंटेंट बेस्ट फैकल्टीज के द्वारा आपको यहाँ पे दिया जाता है। मतलब Magnet Brains जो आपको 100% फ्री एजुकेशन का वादा करता है, ऐसा एकदम नहीं है कि आपसे तरह आपसे किसी तरह का कोई चार्जेस या किसी तरह का कोई सब्सक्रिप्शन फीस की डिमांड की जाए। सारा बेस्ट कंटेंट और वो भी सब बेस्ट फैकल्टीज के द्वारा ही आपको मिल रहा है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस Video को। इस Video में हम लोग कवर कर रहे हैं class 6 स्टूडेंट्स के लिए ncert exemplar का Chapter नंबर 8। तो टॉपिक है ratio and proportion, और उम्मीद करता हूं कि पार्ट 1 आप लोगों ने पूरा वॉच किया होगा। और ये जो आप पार्ट देख रहे हैं ये है पार्ट 2, जिसमें हम लोग सिर्फ filling in the blanks को कवर करेंगे। मतलब एक छोटी सी Video अराउंड 10 से 12 क्वेश्चन हैं जो फिलिंग इन the blanks से रिलेटेड हैं। तो इस पूरी Video को आप वॉच करिएगा, एक छोटी सी Video है आपके सामने। चलिए, हर एक क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये कहीं ना कहीं सब्जेक्टिव पार्ट में भी आपसे पूछा जा सकता है, इसलिए सिर्फ इस पार्ट को अलग से बनाया जा रहा है। चलिए देखिएगा, पहला सवाल आप लोग देखेंगे यहाँ क्वेश्चन नंबर 35 से चालू होता है। तो पहला सवाल क्वेश्चन नंबर 35 है, मतलब क्वेश्चन नंबर 34 तक हम लोग पार्ट 1 में सॉल्व कर चुके हैं। उससे पहले का आपको जो सॉल्यूशन, जो क्वेश्चन वॉच करना है, जैसी थ्योरी चाहिए, आप पार्ट 1 को पूरा वॉच करिए। पार्ट 2 में क्वेश्चन नंबर 35 में ये है सारे fill in the blanks, कहां से कहां तक, 35 से लेके 46 तक। और इन fill in the blanks को इस तरीके से फिल करना है कि जो स्टेटमेंट बनता है वो स्टेटमेंट एक्चुअल स्टेटमेंट बने, मतलब ट्रू स्टेटमेंट रहे। तो यही यहाँ पे बोल्ड लेटर्स में मैंने यहाँ पे दिखाया है। चलिए देखिएगा, पहला सवाल कह रहा है कोई भी ratio एक तरह का कंपैरिजन है, ठीक है, और ये कंपैरिजन किया जाता है कैसे, तो ये कंपैरिजन किया जाता है डिवीजन मेथड से। तो आपको ये चीज थ्योरी में बहुत अच्छे तरीके से पढ़ाई गई थी कि ratio is nothing but a form of a comparison by division. तो इसलिए हम जब भी ratio निकालते हैं तो एक फ्रैक्शन बनता है न्यूमरेटर अपॉन डिनोमिनेटर का, जहां पे ऊपर की क्वांटिटी का नीचे की क्वांटिटी के साथ कंपैरिजन हो रहा होता है। तो ratio कुछ नहीं है, एक तरह का कंपैरिजन है दो क्वांटिटीज का, और तरीका हम जो यूज करते हैं वो है division method. Clear? First fill in the blanks आपका क्वेश्चन नंबर 35 यहाँ पे आपको कंप्लीट तरीके से देखने को मिला। क्वेश्चन नंबर 36 में ये क्या कह रहा है, क्वेश्चन नंबर 36 में ये कह रहा है 20 metre is to 70 metre is equals to rupees eight is to rupees what. तो ये है एक proportion का क्वेश्चन, ठीक है।
यहाँ पे आप देख रहे हैं इस साइड की यूनिट्स अलग हैं और इस साइड की यूनिट्स अलग हैं, ठीक है। तो यूनिट्स ऊपर नीचे सेम होनी चाहिए। अब यहाँ पे ये बोल रहा है कि जब मैं 20 को 70 से कंपेयर करूंगा, ठीक है, और ये पूरा एक ratio कंपेयर होगा 8 बाय समथिंग से, तो यहाँ पे हमें कोई चीज वैल्यू नहीं लिखी, ये हमें x फाइंड करना है। तो आप लोगों ने proportion में सीखा है कि जो बाहर लिखे हैं वो एक्सट्रीम्स हैं, एक्सट्रीम्स को हमेशा आपस में मल्टीप्लाई कर देते हैं, मीन्स को हमेशा आपस में मल्टीप्लाई कर देते हैं। तो 20 मल्टीप्लाई होगा x के साथ और ये 8 मल्टीप्लाई होगा 70 के साथ। तो आप देखेंगे x की वैल्यू आपको फाइंड करनी थी, तो ये हो जाएगी 8 इंटू सेवेंटी बाई ट्वेंटी, और यहाँ पे आप देखेंगे 0 से 0 कट गया और 2 से ये 4 टाइम्स 8 गया, तो 4 इंटू सेवन इज एक्स की वैल्यू आपकी आ जाएगी 4 इंटू सेवन इज ट्वेंटी एट। तो कुल मिला के यहाँ पर आपको देखने को मिल रहा है कि यहाँ पे rupees eight is to rupees twenty eight आएगा। आप लोग देख रहे हैं कैसे चीजों को हम कर रहे हैं सॉल्व। तो ये एक तरह का हमने कंपैरिजन किया है चार क्वांटिटीज का, ठीक है, और इस कंपैरिजन के लिए हम लोगों ने क्रॉस मल्टीप्लिकेशन मेथड का यूज किया। तो यहाँ पे बेसिकली 20 बाय 70 का कंपैरिजन था, 8 बाय 28 का, दोनों के यूनिट्स डिफरेंट थे इधर साइड पे, तो वो यूनिट्स ऊपर नीचे कट गए, इसका रुपीस इसका रुपीस कट गया, इसका मीटर इसका मीटर कटा, तो एक आपके सामने जो proportion बन के आया था वो बन के आया था 20 by 70 is equals to 8 by what. तो ये वॉट हमने पता किया था, ठीक है। ये चीज यहां जाके 20 से मल्टीप्लाई होगी, एक्सट्रीम मल्टीप्लाई हो जाएंगे, मींस मल्टीप्लाई हो जाएंगे, बस इतना ही आपको करना होता है। There is a number in the box, इस बॉक्स के अंदर एक नंबर आएगा इस तरीके से कि यहाँ पे एक सीरीज आपको लिखी हुई दिख रही है। आप देखेंगे आपको जो सीरीज दिख रही है, पहला तो ब्लैंक दिख रहा है इक्वल्स टू, फिर आपको दिख रहा है 24, 24 के बाद आपको दिख रहा है 9 और 9 के बाद दिख रहा है यहाँ पे 12। Are in proportion, the number in the box is. आप बताइए ये सब अगर proportion में है तो इस बॉक्स में क्या नंबर मैं फिल करूं। Let this number be x. अगर मैं बोलता हूं ये नंबर x है और ये अगर ratio फॉर्म में कर रहे हैं, मतलब x by twenty four is to यहां पे आएगा नाइन बाई ट्वेल्व। ये एक आपका proportion का तरीका होता है लिखने का, ठीक है। यहाँ पे ये जो बीच का proportion का साइन है ये बेसिकली इक्वल टू में बदल जाता है, ट्वेल्व एक्स के साथ आके मल्टीप्लाई हो जाएगा और ये ट्वेंटी फोर नाइन के साथ जाके मल्टीप्लाई होगा। और क्रॉस मल्टीप्लिकेशन कहता है x is equals to nine into twenty four by twelve और ट्वेल्व टू टाइम्स क्योंकि ट्वेंटी फोर होता है तो नाइन की वैल्यू नाइन इंटू टू, ये x की वैल्यू एटीन आ जाएगी। तो यहाँ पर, यहाँ पर मैं ऐसा बोलूंगा कि इस बॉक्स में एटीन आना चाहिए।
तो the number in the box is 18, तभी यहाँ पे एक proportion फॉर्मेशन होगा। Clear? If two ratios are equal, अगर कोई भी दो रेशियोज इक्वल हैं, then they are in then they are in same unit. मैं ऐसा बोलूंगा, अगर कोई भी दो चीजें आपस में, मतलब if two ratios are equal, कोई भी दो रेशियोज अगर इक्वल है, मतलब ए बाय बी अगर इक्वल है सी बाय डी के, ठीक है, तो if two ratios are equal then they are in same units, ठीक है, या हम ऐसा बोलते हैं they are in same proportion, ठीक है, they are in proportion, यहाँ पे वर्ड आना चाहिए, उसको हम बोलते हैं proportion. अगर कोई भी इस तरीके से दो रेशियोज को आप इक्वल बोलते हैं तो ये दो रेशियोज तब इक्वल होते हैं, तब इनको proportion बोला जाता है। तो यहाँ पे आपने देखा क्वेश्चन नंबर 35 से 38 तक हमने फिल कर दिया है। चलिए मूव करते हैं क्वेश्चन नंबर 39 की तरफ। तो क्वेश्चन नंबर 39 क्या कह रहा है, इस पे देखिएगा। ये कह रहा है यूज द फिगर 8.2। आप मेरे इस पीछे एक फिगर देख रहे हैं, इस फिगर का यूज करना है क्वेश्चन 39 और 40 को सॉल्व करने के लिए। In which each square is of unit length, her square एक यूनिट लेंथ का है, ठीक है। आप देखेंगे ये भी वन यूनिट है, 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 इस साइड भी वन यूनिट, इस साइड भी वन यूनिट, इस साइड भी वन यूनिट, ठीक है। तो ये कह रहा है the ratio of the perimeter of the boundary of the shaded portion to the perimeter of the whole figure is. अब किसकी बात हो रही है? ratio की बात हो रही है। किसका ratio? The perimeter of the boundary of the shaded portion. Shaded portion की जो बाउंड्री है, the perimeter of the boundary of the shaded portion, shaded portion centre में है तो ये इसकी बाउंड्री है, क्लियर है, ये इसकी बाउंड्री है। अब ये क्या बोल रहा है, तो इसको कर देते हैं नीचे क्लियर, ठीक है। ये कह रहा है अगर मैं ratio निकालूं, ठीक है, किसका, जो शेडेड बाउंड्री है उसका पेरीमीटर टू, टू का मतलब है यहां पे डबल डॉट आएगा, to the perimeter of the whole figure, सारे पूरे फिगर का पेरीमीटर अगर हम ratio देखें तो यहाँ पे बेसिकली जो ratio हमसे पूछा गया है उस पे ध्यान दीजिएगा। यहाँ पे ratio बनता हुआ हमें नजर आ रहा है और वो ratio जो इन्होंने मांगा है वो है perimeter of shaded part, perimeter of shaded part S dot P upon perimeter of whole figure, ठीक है, पेरीमीटर ऑफ होल।
तो देखिएगा शेडेड पोर्शन का पेरीमीटर देख लेते हैं, तो ये आएगा वन शेडेड पोर्शन, ठीक है, ये अभी मैं क्लियर कर रहा हूं। तो ये वाला यूनिट है यहां से यहां तक, यहां से लेके यहां तक ये है वन, और यहां से लेके यहां तक ये है अगेन वन, और यहां से लेके यहां तक ये है अगेन वन। तो पेरीमीटर क्या होगा देखना, वन प्लस वन टू, और two plus one is three, three plus one is four, four plus one is five, five plus one is six. तो हम ऐसा कहेंगे कि पेरीमीटर ऑफ शेडेड पोर्शन जो है वो है सिक्स, ठीक है, सिक्स क्या, six unit upon perimeter of पूरा, पूरे का पेरीमीटर कितना आएगा, तो देखिएगा ये यहां से यहां तक वन यूनिट है, तो one two three four five six seven eight nine ten eleven twelve thirteen fourteen, तो यहां पे आ जाएगा fourteen unit, six unit by fourteen unit. अब ratio देना है तो ratio जो है वो हमेशा एक इस तरह का फिगर आपको लिखना है जहां पे ऊपर नीचे जब कंपैरिजन करें तो हाईएस्ट कॉमन फैक्टर वन होना चाहिए। तो यूनिट से यूनिट कट हो जाएगा, और सिक्स बाय फोर्टीन का मतलब क्या, तो सिक्स बना है टू इंटू थ्री से और फोर्टीन बना है टू इंटू सेवन से, तो टू से टू कट हो गया, तो यहाँ पे हमारे सामने ratio आ जाएगा थ्री बाय सेवन, तो थ्री इज टू सेवन का ये ratio बन के आएगा। ये किसका ratio निकला है, ये ratio निकला है perimeter of shaded portion upon perimeter of whole figure. Clear है, और यही हमसे यहाँ पे मांगा था, तो ये हमने दे दिया है। बोर्ड कर देते हैं थोड़ा सा क्लियर, और यहाँ पर आप लोगों ने देखा कि किस तरीके से हमें फिगर का यूज करते हुए fill in the blanks देखने को मिल सकते हैं। क्वेश्चन नंबर 40 भी इसी फिगर पे डिपेंड है। क्वेश्चन नंबर 40 में क्या बोला है, ratio निकालिए किसका, the area of the shaded portion. Shaded portion का एरिया कितना है, तो ये लेंथ है इसकी टू यूनिट, ठीक है, तो यहाँ पे क्लिक क्लियर करके मैं लिख देता हूँ, इसका लेंथ है टू यूनिट और इसका जो ब्रेथ है वो है वन यूनिट, ठीक है। इसका एरिया क्या होगा, तो area of shaded portion, area of shaded portion by किससे, किससे ratio निकालना है, to that of the whole figure. तो area of whole figure, area of whole figure, ठीक है। तो ये ratio क्या होगा, और ये ratio हमारा निकल के आएगा एरिया ऑफ शेडेड पोर्शन मतलब टू मल्टीप्लाइड विथ वन, तो two multiplied with one upon area of whole figure, तो एक दो तीन चार, तो ये आ जाएगा फोर मल्टीप्लाइड विथ लेंथ कितना है four unit multiplied with three unit, तो ये आ जाएगा फोर इंटू थ्री। क्लियर है। और टू से नीचे फोर कटेगा तो ratio हमारा जो आएगा वो आएगा वन अपॉन सिक्स, तो ratio हमारा आ रहा है वन इज टू सिक्स का।
वन is to six का। क्या किया अभिषेक सर, नहीं समझ आया। भाई मैंने कुछ नहीं किया, मैंने शेडेड पोर्शन की लेंथ और शेडेड पोर्शन की ब्रेथ देखी, वो थी टू यूनिट और वन यूनिट। इसका एरिया है लेंथ इंटू ब्रेथ, तो टू इंटू वन, तो ये आया टू, ठीक है। और नीचे आपका आया था एरिया ऑफ होल फिगर, तो लेंथ थी इसकी फोर, ब्रेथ थी इसकी थ्री, तो फोर इंटू थ्री किया और ये आ गया हमारी वैल्यू ट्वेल्व। टू से ये ट्वेल्व काटा तो वन बाय सिक्स ratio आया, ratio one is to six. Clear है? तो क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन और फोर्टी, यहाँ पे आप लोगों ने फोर्टी तक fill in the blanks देख लिया। तो एक छोटी सी वीडियो आपके सामने, ठीक है, इसको पूरा वॉच करिए। और यहाँ पे क्वेश्चन नंबर फोर्टी वन को देखिए क्या दिया है। क्वेश्चन नंबर फोर्टी वन कह रहा है sleeping time of a python in a twenty four hour clock is represented by the shaded portion in figure eight point three. ये बोल रहा है कि एक पाइथन जो स्नेक होता है उसका जो स्लीपिंग टाइम है वो अगर इस सर्कल से मैं दिखाऊं तो मैं देख रहा हूं कि जब पाइथन सोना चालू करता है, मतलब जीरो से छह घंटे, फिर छह घंटे के बाद बारह घंटे, फिर बारह घंटे के बाद अट्ठारह घंटे, और इतने घंटे वो जागता है, मतलब अट्ठारह से चौबीस घंटे के बीच में, मतलब इसका अगर डिफरेंस देखूं तो चौबीस में से अट्ठारह जाएंगे छह घंटे, छह घंटे वो जगता है और कितने घंटे सो रहा है, तो वो सो रहा है बारह प्लस छह मतलब अट्ठारह घंटे। तो उसका स्लीपिंग टाइम आपको दिया है, देखेंगे आप यहाँ पे क्या दिया है आपको, स्लीपिंग टाइम दिया है, और स्लीपिंग टाइम दिया है eighteen hours out of twenty four hours. उसके जागने का टाइम दिया है, ठीक है, वो क्या दिया था, ratio of the sleeping time to awaking time. तो इसका अवेकिंग टाइम क्या होगा, इसका अवेकिंग टाइम हम देखेंगे तो ये अवेकिंग टाइम होगा ट्वेंटी फोर में से माइनस एटीन कर दीजिए तो ये सिक्स आवर्स आएगा। अब ratio निकालना है, किसका ratio निकालना है, ratio of the sleeping time. Sleeping time है एटीन, तो एटीन बाय अवेकनिंग टाइम है सिक्स आवर, तो एटीन बाय सिक्स का एक ratio बनेगा। इसको सिंप्लीफाइड फॉर्म में अगर हम लिखें तो एटीन बाय सिक्स का जो फ्रैक्शन है ये सॉल्व होके बनेगा two into three is six and two into nine is eighteen. Two से टू कट गया, थ्री से एक नाइन कटा, तो यहाँ पे थ्री बाय वन आएगा, मतलब थ्री इज टू वन का ratio आएगा। वो एक पूरा सर्कल आप देखेंगे तो ऐसे भी आप कैलकुलेट कर सकते हैं कि थ्री पार्ट्स वो सो रहा है एज कंपेयर टू वन पार्ट। तो अगर मैं उसके टोटल सोने वाले टाइम को चार पार्ट्स में डिवाइड कर दूं तो इन चार पार्ट्स में से वो थ्री पार्ट्स अपनी जिंदगी का, अपने दिन का वो सोने में निकाल रहा है और एक पार्ट से वो जग रहा है।
ठीक है, तो इस तरीके से हम लोग क्वेश्चन नंबर 41 को देख सकते हैं, जो कि दो मार्क्स में भी आपको आ सकता है। बोर्ड कर लेते हैं क्लियर, आंसर आया थ्री इज टू वन। कैसे आया, क्लियर है, ठीक है। A ratio expressed in the lowest form has no common factor other than, ठीक है, एक ratio जिसको हम एक्सप्रेस करते हैं उसके लोएस्ट फॉर्म में हैज नो कॉमन फैक्टर, उनमें कोई भी कॉमन फैक्टर नहीं होता अदर देन वन, वन के सिवा कोई दूसरा कॉमन फैक्टर नहीं मिलेगा, तभी उस फ्रैक्शन को हम ratio बोलेंगे। तो यही यहाँ पे क्वेश्चन नंबर 42 दिया है, थ्योरी पार्ट, ठीक है, ये आपको fill in the blanks में दे दिया। आगे, to find the ratio of two quantities, कोई भी दो क्वांटिटीज का अगर मुझे ratio निकालना है, they must be expressed in same unit. अगर मुझे कोई भी दो चीज़ों में कंपैरिजन करना है, ratio निकालना है, तो मुझे हमेशा उनकी यूनिट सेम लेनी होगी। Metre metre, centimetre centimetre, KG KG, gram gram, litre litre, तो यूनिट हमेशा सेम होनी चाहिए। इतने सारे क्वेश्चन हमने सॉल्व किए पार्ट वन में भी, तो आप ये इस चीज़ को समझ गए होंगे। Ratio of to paisa to twenty five paisa is, अच्छा अब देखो यहाँ पे क्या बोला है, एक ratio पूछा है तुमसे, किस चीज का ratio पूछा है, तो ratio पूछा है पांच पैसे का पच्चीस पैसे के साथ, ठीक है, पांच पैसे का ratio मतलब इसका कंपैरिजन किया है पच्चीस पैसे के साथ, ठीक है। The ratio of five paisa to twenty five paisa is same as the ratio of twenty paisa to what. तो यहाँ पे बेसिकली आपको ये x निकालना है। आप ऐसे भी कर सकते हैं कि फाइव बाई ट्वेंटी फाइव का मतलब होता है ratio बन रहा है वन बाय फाइव, तो वन में ऐसा क्या मल्टीप्लाई किया कि फाइव में भी करना पड़ेगा। एक तो ये तरीका निकालने का, दूसरा ये तरीका है कि आप क्रॉस मल्टीप्लाई कर दो। तो ये बेसिकली एक proportion बन रहा है, यूनिट से यूनिट कट जाएंगी और वहां पे वैल्यू आ जाएगी। तो ये ratio बन रहा है आपका five by twenty five is equals to twenty by what. ये x फाइव के साथ मल्टीप्लाई होगा और ये ट्वेंटी फाइव ट्वेंटी के साथ मल्टीप्लाई हो जाएगा। इसका डिनोमिनेटर न्यूमरेटर, इसका डिनोमिनेटर न्यूमरेटर के साथ जाके मल्टीप्लाई होगा। x की वैल्यू निकालनी है तो ये हो जाएगा twenty five into twenty upon five, तो फाइव से ये ट्वेंटी फाइव गया फाइव टाइम्स, फाइव इंटू ट्वेंटी ये आ जाएगा हंड्रेड। तो यहाँ पे कुल मिला के आएगा आपका हंड्रेड, हंड्रेड पैसा।
अगर पांच पैसे का कंपैरिजन 25 पैसे से कर सकते हैं तो 20 पैसे का कंपैरिजन हम 100 पैसे से करेंगे। ये 100 पैसा कैसे आया, मैंने यही समझाया। क्लियर? क्वेश्चन नंबर 44 तक हमने कर लिया फाइनली सॉल्व। इसके बाद ये दो क्वेश्चन और देखिए, तो यहाँ पे सब्जेक्टिव फॉर्मेशन हो सकता है। Saturn and Jupiter takes 9 hours 56 minute and 10 hours 40 minutes respectively. देखो वर्ड रिस्पेक्टिवली का मतलब मैंने बताया था पहली वीडियो में। सैटर्न के बारे में बात की है तो ये डाटा सैटर्न का दिया है, ठीक है, ये सैटर्न की बात की है तो ये डाटा पूरा सैटर्न का दिया है, और ये जुपिटर की बात की है तो ये पूरा डाटा जो है ये जुपिटर का दिया है। क्लियर है? For one spin on their axis, the ratio of the time taken by the Saturn and Jupiter in lowest form. तो आपको ratio देना है किसका? सैटर्न टू जुपिटर, ये आपको देना है। अब सैटर्न को कितना टाइम लग रहा है, तो ये लग रहा है nine hours fifty six minute upon Jupiter को कितना टाइम लग रहा है, तो जुपिटर को लग रहे हैं ten hours and forty minutes. ठीक है, अब देखो ऊपर नीचे यूनिट सेम नहीं है, यहां तो पूरी यूनिट आवर्स में हो ऊपर नीचे, यहां तो पूरी यूनिट मिनट्स में हो ऊपर नीचे। तो हम एक काम करते हैं, हम आवर्स को मिनट में चेंज कर देते हैं। हमें पता है एक घंटे में साठ मिनट होते हैं, ठीक है, इसका मतलब नाइन आवर्स जो है ये इक्वल होगा नाइन इंटू सिक्सटी मिनट के। ठीक है, ऐसे ही जो टेन आवर्स हैं तो टेन आवर्स बराबर होंगे टेन इंटू सिक्सटी मिनट्स के। ये चीज समझ आती है? ठीक है, अगर एक घंटे में साठ मिनट होते हैं तो नौ घंटे में इतने मिनट होंगे, दस घंटे में इतने होंगे। अब इन फिगर्स को उठा के जब मैं यहाँ डाल दूंगा तो ratio बनेगा आपका कितना, तो ये बनेगा नाइन इंटू सिक्स, मतलब nine into six is fifty four. तो यहाँ पे हम लिख सकते हैं five forty minute, five forty minute, इसके आगे फिफ्टी सिक्स मिनट और दिए थे तो ये फिफ्टी सिक्स मिनट यहाँ ऐड हो जाएंगे अपॉन दस घंटे का मतलब है छह सौ मिनट और चालीस मिनट और ज्यादा उसके आगे फोर्टी मिनट्स और, तो हम कहेंगे सिक्स हंड्रेड प्लस फोर्टी। तो ये टोटल वैल्यू हमारे सामने बन के आ रही है छः नौ पाँच, five ninety six minute upon six forty minute.
तो यूनिट से यूनिट कट गया, अब कंपैरिजन हो सकता है। 596 और 640 इनमें 2 2 के फैक्टर कॉमन दिख रहे हैं, वो काट के हम अलग कर देते हैं। तो 2 2 times 4, 2 9 times 18, 2 8 times 16 upon 2 3 times 6, 2 2 times 4 0, और 2 दिख रहा है तो 2 1 times 2 4 2 2 1 times 2 4 times 8, 2 9 times 18 upon 2 1 times 2 6 times और 0 160। ठीक है, तो फाइनली यहाँ पर हमारे पास क्या आ रहा है, तो यहाँ पे हमारा लोएस्ट फॉर्म जो आ रहा है वो आ रहा है 149 अपॉन 160। क्लियर है? तो इस तरीके से आपको चीज़ों को सॉल्व करना था, ये आपने कर दिया। तो क्वेश्चन नंबर 45 में सबसे सिंपलेस्ट फॉर्म में हम ऐसे लिख सकते हैं। क्यों लिख सकते हैं, क्या रीज़न है, वो सब मैंने आपको समझाया, कहाँ ऐड करना था। सारे यूनिट्स हमने मिनट में चेंज करके ऊपर नीचे मिनट से मिनट काट दिया था, तो हमने एक ratio दिया 149:60 का, 160 का। क्लियर है? चलिए मूव करते हैं क्वेश्चन नंबर 46 में। तो 10 ग्राम ऑफ कॉस्टिक सोडा, अगर 10 ग्राम हम लोग कॉस्टिक सोडा लेंगे और उसको घोल देंगे 100 ml ऑफ वाटर में, 100 ml ऑफ पानी में, तो ये हमें एक सॉल्यूशन बना के देगा और सॉल्यूशन का नाम है caustic soda. Amount of caustic soda needed for 1 litre of water to make the same type of solution. देखिए यहाँ पे ये क्या बोल रहा है, अगर मैं 10 ग्राम कॉस्टिक सोडा लेता हूं, ठीक है, तो और इसको पानी में डिसॉल्व कर देता हूं, किसमें, 100 ml ऑफ वाटर में, तो इसको मैंने डिसॉल्व किया 100 ml में, ठीक है, यहां से एक सॉल्यूशन बनेगा जो कि कॉस्टिक सोडा का सॉल्यूशन कहलाएगा। ठीक है, amount of caustic soda needed for 1 litre of water. आप बताइए अगर ये ratio मैं फॉलो करता हूं, ठीक है, तो क्या ratio चल रहा है, 10 ग्राम कॉस्टिक सोडा 100 ml से उसका कंपैरिजन चल रहा है, तो 1 ग्राम कॉस्टिक सोडा कितने पानी में लगता है, तो 1 ग्राम कॉस्टिक सोडा हमें यूज होगा, या 1 ग्राम ना निकालते हुए हम यहाँ पे निकाल लें 10 बाय हंड्रेड, एक M L one millilitre is equals to ten by hundred gram. क्या किया सर आपने, देखो क्योंकि कंपैरिजन वो लोग कर रहे थे 1 लीटर पानी से, 1 लीटर, और 1 लीटर में अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर 1000 मिलीलीटर्स होते हैं, ठीक है, तो 1000 मिलीलीटर्स होते हैं, 1 लीटर में कितना पाउडर लगेगा, तो हमने देखा कि 1 एम एल में अगर 10 बाय हंड्रेड ग्राम लगता है, मतलब 1 बाय टेन का ratio अगर चलता है, 1 by ten gram caustic soda मुझे यूज हो रहा है।
किसके लिए? एक एमएल के लिए। तो आप बताइए एक लीटर के लिए कितना? तो एक लीटर में क्योंकि एक हजार मिलीलीटर होते हैं, ठीक है, तो हम कहेंगे कि एक लीटर में क्योंकि एक हज़ार मिलीलीटर होते हैं, ज़्यादा की क्वांटिटी निकालनी है तो यहाँ पे आ जाएगा one by ten into one thousand gram, और ये ज़ीरो से ज़ीरो कट जाएगा, तो सौ ग्राम मुझे कॉस्टिक सोडा चाहिए एक लीटर पानी में डालने के लिए। अगर 100 एमएल में 10 ग्राम डलता है तो एक लीटर में 100 ग्राम डलेगा, खत्म बात। तो यहाँ पे आंसर क्या आना चाहिए? Same type of solution is 100 gram. कितना कॉस्टिक सोडा चाहिए मुझे? 100 ग्राम कॉस्टिक सोडा नीड है बस। तो इस प्रकार से आपको क्वेश्चन नंबर 46 तक सॉल्व करना था। बोर्ड कर देते हैं हम क्लियर। तो एक छोटी सी वीडियो आपके सामने, और इस वीडियो को वॉच करने के लिए आपको सिंपल टाइप करना है Magnet Brains. आपके सामने जो इंटरफेस ओपन होगा वहां पे आपको दिखेगा यहाँ पे explore top courses. Explore top courses के हेड के नीचे आपको NCERT exemplar six to twelfth का जो ऑप्शन मिल रहा है, जैसे ही आप क्लिक करते हैं तो आपकी सारी मनपसंद टीचर्स, मतलब आपकी सारी वो टीचर्स सामने आ जाएंगी जो NCERT exemplar कवर अप कर चुकी हैं, मतलब सिक्स्थ क्लास से लेके ट्वेल्थ क्लास तक। आपको वॉच करनी है सिक्स्थ क्लास की वीडियो, तो आप इसको स्क्रॉल करिए। जैसे ही स्क्रॉल करते हैं तो आपके सामने मेरी यहाँ पे फोटो आएगी और मैं आपको पढ़ाता हुआ दिखूंगा सेवेंथ क्लास, सिक्स्थ क्लास और टेंथ क्लास NCERT exemplar. आपको सिंपली यहाँ पे sixth class NCERT exemplar maths की वॉच करने के लिए मेरी फोटो के नीचे यहाँ पे वॉच नाउ का बटन है, आप जैसे इसको क्लिक करेंगे तो क्लिक करते ही आपके सामने मेरी, मेरे द्वारा पढ़ाया हुआ कंप्लीट एक बुक पैटर्न, मतलब मैं ऐसा कहूंगा कि बुक में जिस तरीके से प्रॉपर तरीके से अरेंज्ड मैनर दिखता है, एक इंडेक्स दिखता है आपके सामने, वो इंडेक्स आ जाएगा टॉपिक वाइज। आपको जो सा चैप्टर रीड करना है, जो से चैप्टर का सॉल्यूशन देखना है, आप उस चैप्टर पे क्लिक करो और वीडियो रन होना स्टार्ट। तो इतना आसान है घर बैठे बैठे तैयारी करना, वो भी Magnet Brains के प्लेटफॉर्म पे, और वो भी hundred percent free education from kindergarten to class twelfth. अब आपका कोई भी छोटा भाई बहन या कोई भी बड़े भाई बहन या आपके रिलेशन में या आपके टच में या कोई नीडी पर्सन आपको दिखता है जो घर बैठ के तैयारी करना चाह रहा है, आप उन तक हमारी लिंक्स को जरूर शेयर करिए। वीडियो को लाइक देना ना भूलिएगा, क्योंकि आपके लाइक से टीचर का बढ़ता है मोटिवेशन। और इसी के साथ में चैनल को सब्सक्राइब मतलब बेल आइकन दबाना मत भूलिएगा, क्योंकि बेल आइकन दबाते ही सिक्स्थ क्लास की वीडियोस पहले आप तक पहुंचेंगी। चलिए मिलते हैं इसके थर्ड पार्ट में, तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए। Bye and take care.